Flying hen and hungry eagle. जंगल में एक खतरनाक ईगल अपने बेटे शिवा के साथ रहता था। ईगल उसे शिकार कैसे करना सिखा रहा था। एक दिन शिवा अपने पिताजी से कहता है,
पिताजी, अब मैं बड़ा हो चुका हूँ और मेरी तालीम भी खत्म हो गई है, इसलिए आज मैं अकेले ही शिकार करने जाऊंगा। मुझे भी तो पता चले कि मैं कितना सक्षम हूँ शिकार करने में।
शिवा के लिए ईगल भी खुश हो जाता है और उसे अकेले शिकार करने की अनुमति देता है। ऊंची छलांग लगाकर आसमान में उड़ जाता है। वो अपनी तीक्ष्ण नजरों से शिकार ढूंढ रहा था। तभी उसे मुर्गी तभी उसे मुर्गी के चूजे नजर आते हैं। वो एक पेड़ पर उतर जाता है। तभी शिवा को मुर्गी देख लेती है। ये ईगल तो दिख रहा है छोटा सा, पर अगर इसने मेरे बच्चे पर हमला किया तो मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। मुर्गी चुपके से शिवा पर नजर रखी हुई थी। जैसे ही शिवा मुर्गी के बच्चों पर हमला करने जाता है, वैसे ही मुर्गी बाहर आती है और उड़ते हुए पीछे से शिवा पर हमला करती है। शिवा मुर्गी के हमले का मुकाबला करने में असमर्थ हो जाता है। वो मुर्गी के वार से घायल हो जाता है। तब मुर्गी शिवा से कहती है, देख बच्चे, तू अभी छोटा है, मैं तुझे मारना नहीं चाहती, इसीलिए चला जा यहाँ से, नहीं तो बेमौत मारा जाएगा। तब शिवा भी पीछे हट जाता है। वो वहां से उड़ते हुए अपने पिताजी के पास आता है। शिवा को घायल देखकर वो दुखी होता है। तब शिवा कहता है,
पिताजी देखिए, उस मुर्गी ने मेरी क्या हालत कर दी है। आप उस मुर्गी को अच्छा सबक सिखाइए, तभी मुझे चैन मिलेगा। हाँ बेटा, तुम्हारे जख्म भरने से पहले ही मैं उस मुर्गी को जान से मार दूंगा।
ईगल शिवा के जख्म पर दवा लगाता है। शिवा और उसके पिता के मन में बदले की आग भड़क जाती है। उस दिन ईगल मुर्गी को ढूंढने जाता है, पर मुर्गी भी चालाक थी। उसे इस बात की खबर थी कि ईगल उसे जरूर ढूंढ लेगा, इसीलिए वो बड़ी ही सावधानी से कदम रख रही थी। उसने अपने घर के चारों तरफ कांटों भरी झाड़ियां लगाई थी ताकि ईगल उनके पास ना आ सके और वो सुरक्षित रहे। एक दिन वो अपने बच्चों से कहती है, बच्चों देखो, बाहर खतरा है, इसीलिए कुछ दिन तुम सब घर के अंदर ही रहना पड़ेगा। मैं उस ईगल से पीछा छुड़ाने का कोई दूसरा बंदोबस्त करती हूँ।
मुर्गी की सावधानी की वजह से ईगल उसके पास नहीं जा पा रहा था। इधर हर बार ईगल का लटका हुआ मुंह देखकर शिवा समझ जाता था। एक दिन शिवा अपने पिता से कहता है,
पिताजी, क्या बात है? आप भी एक मुर्गी से डर गए या फिर आप में हिम्मत नहीं है एक मामूली मुर्गी से मुकाबला करने की? बस बड़ी बड़ी बातें करने से कोई हिम्मत वाला नहीं बनता। शिवा, पिताजी से ऐसी बात करना तुम्हें शोभा नहीं देता। अब देखो, कल मैं कुछ भी करके उस मुर्गी और उसके चूजों को तुम्हारे कदमों में कैसे लाता हूँ।
ईगल बड़ा ही गुस्से में आ जाता है। अब वो दूसरे दिन बदला पूरा करने के सोच में ही मुर्गी के घर के पास आता है। तब ईगल को मुर्गी का एक चूजा घर के बाहर दिखाई देता है। तब वो उस पर हमला करने जाता है, पर झाड़ी से टकराकर वो नीचे गिरता है। बच्चा घर के अंदर जाता है, मुर्गी घर के बाहर आती है, बस नुकसान है।
मुझे तुम्हारी कोई बकवास नहीं सुननी। मेरे बेटे को घायल किया था ना तुमने, इसकी सजा तो तुम्हें मिलनी ही चाहिए।
फिर सुनो मेरी बात, मेरे और मेरे बच्चों से दूर रहो। उस दिन तेरे बेटे को छोड़ दिया था, पर आज मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। ईगल गुस्से से मुर्गी पर हमला करने जाता है, पर मुर्गी वहां से उड़ जाती है। ईगल हर बार मुर्गी पर वार करता है, पर बड़ी ही हिम्मत से वो उसका मुकाबला करती है। मुर्गी का ये हौसला पेड़ पर बैठा बंदर देख लेता है और वो मुर्गी की मदद करने आता है। पहले बंदर मुर्गी के बच्चों को घर से बाहर निकालता है और मुर्गी से कहता है,
मुर्गी, अब जल्दी से झाड़ियों से बाहर आ जाओ, मैं इस झाड़ी में आग लगा दूंगा।
बंदर के ऐसे कहने पर मुर्गी उड़ते हुए झाड़ियों से बाहर आती है। ईगल बाहर निकलता कि तभी झाड़ी में बंदर आग लगा देता है। आग की वजह से ईगल के पंख जल जाते हैं। ईगल जैसे तैसे शिवा के पास आता है और कहता है,
काश हम बदले के आग में ना जलते तो आज ये दिन नहीं आता। मुझे माफ कर दे बेटा, और मेरी एक सीख याद रखना, किसी से भी बैर कभी मत करना।
भूतिया बंदर और हिरन। हिरन अपने बगीचे को अच्छे से सींच कर बड़ी ही मेहनत से फसल उगाती थी। इस बार भी आम बहुत ही अच्छे आए थे, पर हर बार कोई ना कोई आम की चोरी कर लेता था, जिस वजह से हिरन बहुत ही परेशान हो चुकी थी। उसी जंगल में रहने वाला हाथी एक बार चुपके से बगीचे में घुस जाता है।
हिरन जब तक नहीं आती तब तक मन भर के आम खा लेता हूँ और आम चुरा कर बाकी के जानवरों में बेच देता हूँ।
हाथी हमेशा हिरन के आम चुराता था और उसकी खबर हिरन को नहीं थी। हिरन भी हमेशा ऐसे आम की चोरी होने से परेशान थी। हाथी आम तोड़ने जाता है कि तभी उस पर कोई पत्थर फेंकता है। उसे लगता है जैसे उसके पीछे कोई खड़ा है, पर उसे कोई दिखाई नहीं देता। तभी बगीचे से डरावनी आवाज़ आती है, जिस वजह से हाथी डर के मारे कांपने लगता है और वो बगीचे से भागते हुए बाहर आता है। उसे बगीचे के बाहर हिरन मिलती है।
अरे हिरन, तुम्हारे बगीचे में भूत है। बाप रे, उसने तो मेरे पसीने छुड़ा दिए। अरे भागो भागो यहाँ से।
हाथी की ये बात हिरन को समझ में नहीं आती। वो बगीचे के अंदर जाती है। वो इधर उधर अच्छे से देखती है, पर उसे भी कोई नहीं दिखाई देता। तभी एक आम नीचे गिर जाता है। कौन है यहाँ? जल्दी से नीचे आ जाओ, नहीं तो मैं इस पेड़ के साथ साथ तुम्हें भी काट डालूँगी। तभी वहाँ बंदर का भूत प्रकट होता है।
हिरन बहन, मैं हूँ। देखो, मुझे आम बहुत पसंद है। आम की वजह से ही मैं मर गया था और हाँ, तब से मेरी आत्मा आम खाने के लिए भटक रही है।
इसका मतलब तुम हो जो मेरे आम खाकर मेरा नुकसान करवाते हो। उसी के साथ तुमने हाथी को भी डरा दिया ना।
अरे हिरन बहन, वो हाथी हमेशा आम की चोरी करता था। मैंने तो उसे भगाकर तुम्हारा ही फायदा किया।
बंदर की बात सुनकर हिरन मन ही मन सोचने लगती है, अच्छा तो हाथी है जो मेरे आम चुराता था। बंदर की बात तो सही है, अगर बंदर यहाँ मेरे बगीचे में रहा तो इससे तो मेरा ही फायदा होगा और जो कोई यहाँ आम चुराने आएगा वो उसको भगाते जाएगा। हिरन मन ही मन सोचकर बंदर से कहती है, बंदर तू मेरे बगीचे में रह सकता है, तुझे जितने आम खाना है तू उतने आम खा सकता है। बस जो कोई आम चुराने आएगा ना तू उसे भगाते जाना, इससे मेरा भी फायदा होगा और तुझे आम भी खाने को मिलेंगे। बंदर को हिरन का ये सुझाव बहुत ही पसंद आता है। वो उसकी बात मान लेता है। बंदर के वहाँ रहने से अब हिरन भी सुकून से रहने लगती है। एक दिन हाथी वापस से बगीचे में आता है, पर उस दिन भी उसके साथ वही सब होता है। के साथ साथ सुअर, जिराफ सब बगीचे में जाते हैं और वो भागते हुए वापस आते हैं। सारे एक जगह पर इकट्ठा होकर बात करते हैं।
अरे, इस हिरन ने हमें डराने के लिए बगीचे में भूत रखा है। ये हिरन जो कुछ कर रही है, ये ठीक नहीं है।
हाँ हाथी, अगर हमें डर के मारे कुछ हो गया तो हमें इसके बारे में बात करना होगा हिरन से।
अरे बेवकूफ़ सुअर, अगर हिरन से बात करने जाएँगे तो हमारी ही चोरी पकड़ी जाएगी। बड़ा आया बात करने वाला। हमें तो और कोई रास्ता खोजना होगा।
सारे सोच विचार करके अपने अपने घर चले जाते हैं। बंदर भूत की वजह से अब कोई भी आम चुरा नहीं पा रहा था। इतना ही नहीं, अब तो कोई भी बगीचे के आसपास भी नहीं मंडरा रहा था। हिरन भी बंदर की वजह से बहुत ही खुश थी, पर हाथी तो कैसे भी करके बगीचे के भूत के बारे में पता लगाना चाहता था।
इस हिरन और भूत ने तो नाक में दम करके रखा है। कैसे भी करके उस भूत का पता लगाना होगा।
हाथी परेशान होकर सोच रहा था कि तभी उसे बाघ दिखाई देता है। बाघ को देखते ही उसके मन में एक ख्याल आता है और वो बाघ के पास जाकर कहता है,
बाघ, कुछ दिनों के बाद तुमसे कोई नहीं डरने वाला। उस हिरन ने तुम्हें हराने के लिए अपने आम के बाग में एक भूत लाकर रखा है। उस भूत ने हम सारे जानवरों को परेशान कर दिया और ऊपर से वो कह रही थी कि सबको ऐसे ही परेशान करेगी। बाघ, तुम इस हिरन को अच्छा सा सबक सिखाओ।
वो हिरन और इतनी चालबाज, चलो मेरे साथ, मैं आज ही फैसला करता हूँ उसका।
हाथी खुशी से बाघ को लेकर हिरन के पास बगीचे में आता है। बाघ बहुत ही गुस्से था। वो गुस्से से कहता है,
हाथी जाओ और जाकर सारे बगीचे को तहस नहस कर दो।
हाथी आम के पेड़ों को उखाड़ने लगता है। तभी हिरन कहती है, अरे हाथी रुक जाओ, बाघ तुम तो कहो हाथी को रुकने के लिए, ये सब क्यों कर रहे हो हाथी? बाघ कृपा करो मुझ पर, मेरा बगीचा यूँ बर्बाद मत करो। हाथी को रोकने के लिए बंदर का भूत उसके सामने प्रकट होता है। बंदर को देखते ही हाथी कहता है,
बाघ, ये देखो ये बंदर का भूत, यही हम सबको परेशान कर रहा है। आज तो इस हिरन का फैसला कर ही दो।
हिरन हाथी की चाल समझ जाती है और वो बाघ से कहती है, बाघ इसमें बाघ इसमें बंदर की कोई गलती नहीं है। मैंने ही बंदर को यहाँ रहने की इजाज़त दी थी ताकि हाथी के जैसे बाकी आम चोर से अपने आम को बचा सकूँ। दरअसल ये बंदर तो भला है, कपट तो इस हाथी के मन में है।
हिरन बाघ को सारी सच्चाई बता देती है। तब बाघ कहता है,
हाथी, तूने मुझसे झूठ बोलकर हिरन के खिलाफ किया, तुम बड़े ही मतलबी हो। देखो, आज से तुम हिरन को परेशान करोगे तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और ये इसका बगीचा है, वो अपने बगीचे में चाहे किसको भी रख सकती है। इसके लिए तुम अपनी आदत को सुधारो और अच्छे से रहो, समझे?
बाघ फैसला करके वहां से चला जाता है। बंदर का भूत हाथी पर हंसने लगता है और उसे वहां से भगा देता है। करने पर भी हाथी के हाथ कुछ नहीं आता। उस दिन के बाद से बंदर का भूत बगीचे में रहकर बगीचे की रखवाली करता और मन चाहे आम खाकर खुशी से रहने लगता है।